वी OS 3.0 का एक latest port room का update आया है हमारे POCO F1 डिवाइस के लिए है जिसे मैं फिलाल कुछ टाइम से यूज कर रहा हूं और इस वीडियो के अंदर मैं आपको complete detail देने आ रहा हूं कि क्या कुछ हमें नया देखने को मिलता है इस OS की और से साथ से साथ इसे कैसे flash करना है हमारे POCO F1 क के अंदर तो complete detail आपको मिलने माला इस वीडियो के अंदर इस रोम से रिगार्डिंग तो वीडियो को full end टक watch करते रहें अगर आप इसे जो ट्राइब करना चाहते हो तो यह जो वी ओए से एक सेमी जी एसाई है जो कि एस्पेसली पूर्ट किया गया है हमारे POCO F1 डिवाइस के लिए जहां पर बिलकुल यह आपको लुक्स डिफरेंट रिखने को मिल जाता है और काफी क्लीन एवाई रिखने को मिलता है तो इस वीडियो के अंदर में फुल को मिलता है जहां पर Android 10 का आपको जो सपोर्ट मिलता है वन में 2020 का है जो सिक्यूरिटी पैच लेवल है और यहां पर गूगल प्ले जो सिस्टम अपडेट है तुटाइन ट्री वन का है अमोंग 787 का यहां पर करने यूज किया गया है बाके जो ब्योल्ट के थ्रू मेंटेन किया गए उनके नेम आपको देशने को यहां पर मिल जाते हैं वही पर आगे कि रहाते हैं यहां पर Google के ओप्संस पर गड़ा देशने को मिल जाते हैं सिस्टम के अंदर आपको मिलता है रिजेट का टाइम एंड डेट एंड लेंग्वेज इन्पुट का यहां पर सिस्टम इसके अंदर आपको देशने को मिलता है फिलेप्टू मिउट जिसका जो夏 प्रेविव के रूप में इस तरीके से दिखाई देता है वह ए पर जो लेulator चेक आपको यहां पर देशने को मिलता है जंप कैम्रा और तो प्रक्षंब Ciao में के बीच पर करने के वाद यहां पर अप्लिकेशन के डिटियल से यहां पर मिलता है, स्टोर्ज वगरा है, बैटी जितना भी मैंने यूज कैट ठीक ठक लगा है, लेकिन यहां पर चार्जिंग के टाइम पर फोन थाबूत हीड होता है, जिसको उसे चार्जिंग के स्पीड थोई से डाउन चली जाती है, वहां अप्लिकेशन को मैंनेज कर सकते हो कि किस तरीके के नोटिकेशन कब देहनी को मिलेगा, कब देहनी को नहीं मिलेगा, वहां पर आपको साउंड का प्रोफाइल मिलता है, जहां पर आपको बाइडिफोल कोई भी रिंक्टोन सेट देहनी को नहीं मिलता है, टेक छोटी सी कमी सब्सक्राइब और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेले इन पर क्लिक करके नोटिक्स को इनवल कर ले ता कि जब मैं वीडियो दूँ आपको जो नोटिकेशन मिल सके और आप उससे जो वाच करके बेनिफिट ले पाँ यहां पर मैंने ब्लोदोध को करनेक्ट कर रखा है जो कि प्रोपर काम करता है कॉलिंग के टाइम पर और नॉर्मल भी और जितने भी एक्शन आप यहां पर एक्टिव करोगे उसके सब्सक् यहां पर यहां पर यहां पर यूज कर सकते हो जो कि मुझे पसंद आया रिडिंग मोड भी यहां पर नाइट लाइट जो है काम करता है टाइम आउट वगरा भी साही है रोटेशन भी हमारा वर्किंग मिलता है नोटिवीशन के लिए आप यहां पर अपैर कर सकते हो और बाइडिफोर्ट आपको मिलता है ट्री बटन का अप्सन जो कि कुछ इस तरीके से मैनेज आप अपर जो कर सकते हो कि किस टाइब का आपको जो करना है रोकिस टाइब करना है आप चाहाँ अपको लूग यहां पर देखने को मिल जाता है जो कि देखने में काफी अच्छा है और मैसीं कर लेयाओड या पर डिफरेंट अप्लिकेशन आपको दिखाई देने सारे बाइडिफर्ट अप्लिकेशन है जो कि प्रोपर काम करते हैं बट यहाँ पे एक इसू लगी मुझे वह है माइगरेट को लेकर कि अक्सर में माइगरेट का यूज करते हूं बट यह इसली रूट हो गया नेट्रेट भी पास है बट मेरा माइगरेट अप काम नहीं कर रहा है जिसके वह से मैंने कोई भी डेटा जब रिएस्टोर नहीं किया लेकिन यहाँ पे जो अन्टूटूर का स्कॉर है वो मुझे काफी ज़्यादा बेटर लगा है जैसा कि MIY12 का MIROAM, MNDFX और बाके अधर पर देखने को मिलता है तो यहाँ पे टोटल अस्कोर हमें मिला है 355244 का जो कि हर यूजर स्कोर डिफरेंट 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 देखने को मिलता है और Vsmart Live यहाँ पे आपको दिखाई देता है क्योंकि यह उसी डिवाइस का है जो रोम है जो कि हम अभी फिलाग पोको ए यहाँ पे बाइट डिफरेंट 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 डिफ जो कि support नहीं कर रहा है यहाँ पर tap to fix का option आ रहा है और साथ सेधाद plus में HD का capability का यह लोगो देहनी को मिलता है जो कि हमेशा अपेर रहता है जिसे आप disable नहीं कर सकते और यहाँ पर जितने भी option है यह अच्छे तरिके से perform करते हैं जो कि मुझे काफी जला है जो बेटर लगा और यहाँ पर simple mood अगरा भी है जो आपको देहनी को मिलता है जो कुछ इस तरिके से अपेर होता है जहाँ आप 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 नौर्माले जो चोटी मोटे काम है जो ला सकते हो ते भी काफी अच्छा option है जैसे कि child mood वगरा है किसी को फोन द अब बार यहाती है कि इसे flash कैसे करना है तो यह आप simply दो फाइले को जूरुत पड़ेगी फर्स्ट आपको framework का जूरुत पड़ेगा और दूसरे इसके फाइल की जो की आपको download करना होगा description से उसका switch करना है टीडिलोड़ड़ड़़ड़़ड़़ड़़ड़़ड़़ उसका migrated के फिरू backup बना लो ताकि आपको आप डेटा है जो बरवाद ना जाए उसकर advanced wipe पे आके जितने भी option है सभी को आपको select कर लेना है बस internal storage का आपको wipe नहीं करना है अधर्वेज आपके सारे important data ज़र इरेज हो सकते हैं यहाप complete wipe हो जाने के बाद home पे जाना है install के option पे जाना है और सबसे पहले आपको जो flash करना है POCO F1 V11.0.8 जो के Android 10 का framework है इससे select करना है और flash करना है यह online आपको 97-92 MP का देहनी को मिलेगा इसके complete flash होता ही आपको home पे जाके फिर से install पे जाना है और जहां पे आपने file को download करके लखा है वहाँ पे आपको जो browse करना है यह रहा ह VOS POCO F1 3.0 POCO PORTS ठीक है इससे select करके flash कर देना है Complete flash हो जाने कवरें आपको एक और wipe catch करना है DFE डालने की जरूत नहीं है कि include आपको यहाँ पे मिल जाता है उसका reboot पे tap परके और लिएन कुछ second का आपको wait करना है यह एक semi GSI है तो fully perfect नहीं है लेकिन maximum चीज़ें आपको working देहने को मिल जाता है अगर आप इसे daily life में heavy use करने वाले हो तो आपको जो कुछ न कुछ नए और unstable bugs देहने को मिल सकते हैं तो मैं आपको यह request करूँगा कि आप इस जो normal basic use के लिए इसे use कर सकते हो ट्राइ कर सकते हो लेकिन daily life में use करने में आपको problem face करने को मिल सकता है और जो भी problem होगा आप जरूर रिपोर्ट करना मुझे या इसके group में आप जोईन होके जो महाँ पे है जो take कर सकते हो अपने health फगरा को तो वीडियो को आज यहीं पे end करते हैं अगर आपको पसंद आया हो तो बस एक thumbs up देना है और इस तरह के interesting वीडियो के लिए चैनल को subscribe करना है और मेरे साथ बने रहना है ताकि आपको जो इस तरह के informative वीडियो से जो मिल सके rooms का तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में कुछ खास और स्पेसल लेकर तब तक लिए गाइच बाबाए